नमस्कार S S foods and pickle channel herbs and Vlogs में आपका स्वागत है। आए आज के दिन की शुरुआत हम नवी वीडियो से करते हैं। आज हम आपको तिल के बारे में बताना चाहेंगे। तिल जो है अपने आप में बहुत हेल्दी गिज़ा मानी गई। सर्दियों में हम यहाँ पर तिल से बहुत सारी मिठाई बनाते हैं। तिल दो प्रकार का होता है। ये जो आप देख रहे हैं, ये सफ़ेद तिल है। दूसरे तिल की प्रकार काला तिल होता है। काले तिल को ग्रह दोष ख़त्म करने के लिए पूजा में पितृपक्ष जब श्राद्ध होते हैं, उस वक़्त जो पूर्वज इस दुनिया से चले गए, उनकी पूजा में इस्तेमाल किया जाता है। और जिनके जन्म कुंडली में शनि दोष या जिनके व्यापार में घाटा होता है, ग्रह दोष होते हैं, उनको निपटारा करने के लिए, उनको ठीक करने के लिए काले तिल का इस्तेमाल किया जाता है। यहाँ पर जिस तरह से सरसों का तेल निकाला जाता है कोहलू में, उसी तरह से तिल का भी तेल निकाला जाता है। हम आपको सफ़ेद तिल का तेल, ये जो सामने ये रखे हैं, इसका तेल दिखाएँगे। ये देखिए, ये बॉटल में तिल का तेल है। ये इस तिल का तेल को हम बच्चों की मालिश में, बुढ़ों की मालिश में और जो बहुत छोटे बच्चे हैं उनको ड्रॉप्स के अनुसार इन्फेंट्स को तिल का तेल पिलाते हैं और इसकी मालिश भी करते हैं। आपने पंचकर्म के बारे में सुना होगा, जो ओल्ड एंशिएंट मालिश साजी जिसको कहते हैं, वो पंचकर्म, उसमें भी तिल का तेल बहुत इस्तेमाल होता है। तिल का तेल और तिल सबसे ज़्यादा सर्दियों में इस्तेमाल किए जाते हैं। यहाँ पर इसकी अनेक प्रकार की मिठाइयाँ बनाई जाती हैं, स्पेशली जो रेवड़ी <clears throat> गुड़ की मिठाई तिल से ही बनाई जाती है। इसका इस्तेमाल हम अचार में भी, जो खासकर मिर्च का अचार होता है, गुजराती अचार, उसमें भी बहुतायत से किया जाता है। हम जब बहुत ज़्यादा गर्मी होती है उस वक्त तिल का तेल और तिल इस्तेमाल नहीं करते। इसके अलावा तिल के लड्डू बनाए जाते हैं और तिल की गुजियाँ, रेवड़ी भी यहाँ पर बनाई जाती है। तिल को अंग्रेज़ी में sesame सीड्स बोलते हैं। पहले ज़माने में इसकी बहुतायत से खेती की जाती थी। ये इसकी खेती जिन जगह पर ज़्यादा ठंड होती है, वहाँ पर बहुत अच्छे से होती है। लेकिन पूरी दुनिया में क्लाइमेटिक चेंज होने की वजह से इसकी खेती कम होती जा रही है। यहाँ पर पूजा में ख़ासकर जब तुलसी पूजा होती है वीरवार के दिन, तुलसी के नीचे तिल के तेल का दिया जलाया जाता है। उम्मीद है नाजरीन, आपको मेरी आज की वीडियो ज़रूर पसंद आई होगी। आज के लिए बस इतना ही, धन्यवाद।